So I think वैसे तो मेजोरिटी आप लोग सो गए होंगे, बट मैंने सोचा कि यार मेरा प्रिडिक्शन दिए बिना मुझे नींद नहीं आएगी। सो here I am. वैसे लास्ट टाइम नवंबर 23 अटेम्प्ट में मैंने एससीएमपी के लिए अराउंड 4 टू 5 क्वेश्चंस का प्रेडिक्शन किया था एंड what a coincidence, 5 में से 3 questions were asked in the examination and around यही टाइम पे 12:30 1 o'clock I still remember I had made that video. Uh, coincidentally a lot of students were awake. होना भी चाहिए, आपको भी जागना चाहिए क्योंकि छुट्टी है आप लोगों को तो अभी 2-3 दिन का। सो, चलो मेरे प्रिडिक्शन की बारी है, लेट्स स्टार्ट। हो गया then. So here goes my prediction. मेरे घर वाले देख रहे हैं, बोल रहे हैं कि भाई वापस से मैराथन ले रहा है क्या? नहीं नहीं। So my prediction list for May 24 बता दूं मैं आपको as a disclaimer, this is just a speculation. So ऐसा मुझे लगता है कि ये क्वेश्चंस आ सकते हैं। सो 3 एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस थे, बट, uh, 2 मैंने ऐड कर दिए थियोरी के। So this are the 5 expected questions from my end जो मुझे लगता है कल आ सकते हैं। Again I am telling you, speculation है, आया तो वेल एंड गुड, तुक्का है, और नहीं आया तो नो प्रॉब्लम, अपन तो वैसे भी पूरी तरह से प्रिपेयर्ड है, सो टेंशन नहीं है। तो what are those 3 expected questions? Theory question में रिस्क इन सिक्योरिटाइजेशन, प्लीज इसको बराबर से कर लेना। थियोरी में मैंने आप लोगों को करवाया हुआ ही है रिवीजन के टाइम पे, सो do it well. और प्लस अभी आप लोग के साथ मैंने 1 घंटे का जो थियोरी किया है उसमें भी मैंने ये करवाया है, सो प्रॉपरली उसको ध्यान देना। Second, basis, contango, backwardation, convergence. So spot price और फ्यूचर प्राइस का जो डिफरेंस है, सो स्पॉट प्राइस से 100 है एंड फ्यूचर प्राइस 102 है, सो 100 माइनस 102 माइनस 2, तो basis is contango negative, positive हुआ तो बैकवर्डेशन, जीरो हुआ तो कन्वर्जेंस। सो उसके ऊपर एक क्वेश्चन आ सकता है, is what my feeling is. Valuation of security में ड्यूरेशन, वोलेटिलिटी एंड कॉन्वेक्सिटी के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। I know easy है, but yes expected. Currency futures के ऊपर in forex and hedging with Nifty in derivatives. Derivatives के ऊपर तो स्पेसिफिकली कौन सा क्वेश्चन आएगा वो भी मैं तुम लोग को बता दूं। मुझे ऐसा लगता है कि ये देखो, ये, ये वाला एक क्वेश्चन है, दिसंबर 21 का एग्जाम क्वेश्चन है, is what I am expecting for your attempt. मतलब बहुत ज्यादा स्पेसिफिक और बहुत ज्यादा ये हो गया। ऑब्वियसली इतना स्पेसिफिकली कोई मैं बोलूं यही क्वेश्चन आएगा और यही आए तीन में से, सो चांसेस कम है। But if I was the paper setter then definitely I will ask this. अब सुनो मैं तुम लोग को क्या बोल रहा हूं, आपको कमेंट्स में बताना है Which according to you the question will come in the examination. Yes, you have to tell your prediction in comments. कल एग्जाम के बाद अपन लोग देखेंगे कि कौन सही कौन गलत। आप बोलेंगे सर अभी हम लोग इतना एग्जाम के टेंशन में और आप बोल रहे हो कमेंट करो क्या है क्या नहीं। अब चिल मारो भाई, जितना पढ़ाई करना था अपन लोग ने कर लिया है, ठीक है। अब I am sure आप लोग का जो बाकी है वो थ्योरी वाला पार्ट बाकी है, वो तो एक घंटे में मैं करवा ही चुका हूँ। एटलीस्ट दो तीन बार उसको सुन लेना, अच्छा हो जाएगा। वो पीडीएफ को बार बार दो तीन बार स्क्रॉल कर लेना, सही रहेगा, ठीक है। सो इसके लिए आप देखते हैं आपके कमेंट्स में से you know what comes in exam tomorrow, वो सबके सामने ही होगा। तो कमेंट आपको कल के एग्जाम के पहले करना, इनफैक्ट अभी कर दो। दैट्स और मुझे लग रहा है ये आने ही वाला है। जैसे I have given you my predictions, let's take your predictions also in comment and, uh, share it with your friends. देखो उनको क्या लगता है एंड लेट्स सी किसका प्रिडिक्शन मैच होता है। क्या बोलते हो, नेक्स्ट टाइम एग्जाम में पेपर सेट करने के लिए इंस्टीट्यूट तुम्ही को बुला लेगा, क्या पता। चलो keep smiling now, be happy. कल तुम लोग को मैं बताने वाला हूं मेरा प्रिडिक्शन कि पेपर कैसा होगा। सो अप्रोक्सीमेटली टेन इलेवन ए एम के बीच में, तब तक, अ, पढ़ाई कर लो अच्छे तरह से। सर बहुत टेंशन आ रहा है, पढ़ाई हुई नहीं है, कुछ चैप्टर्स बाकी है, कुछ चैप्टर्स हो गए हैं। देखो मैंने पंद्रह के पंद्रह चैप्टर का रिवीजन लेक्चर्स डाल दिए, तो एटलीस्ट एक उतनी आप लोग से प्रार्थना है, विनती है कि उतना सुन लेना बराबर से, स्पीड पे सुन लेना, so that you are sorted. थोड़ा अगर लग रहा है बाकी है तो आज अपने आप को स्ट्रेच कर लो। हाँ मैं बोल रहा हूं आप कम सो थोड़ा चलेगा, थोड़ा स्ट्रेच कर लो, क्योंकि आपको ऑडिट के लिए दो तीन दिन का छुट्टी है, सो कोई टेंशन का बात नहीं है, कर लो stretch, you know make और ब्रेक का बात है boss. We let's be ready to put in our best, ठीक है। चलो time for me to say hasta la vista, keep smiling, anything else let me know in the comments, take care, bye bye. Tension नहीं लेने का, सबकी हालत ऐसी है, प्यास सबको लगती है, गला सबका सूखता है।